Welcome students. तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे cauchy sequence के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इस लेक्चर में हम करने क्या वाले हैं। सबसे पहले हम करेंगे cauchy sequence. ये डेफिनेशन लिखी हुई है, मैं आपको बहुत ही इजी वे में इसकी डेफिनेशन समझाऊंगा। दो तरह की डेफिनेशन है, दोनों का मतलब आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाने वाला है इस लेक्चर के बाद। फिर मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, उसका कुछ हम न्यूमेरिकल डाटा का एनालिसिस करेंगे, जिससे आपको cauchy sequence की डेफिनेशन जो ये लिखा होता है ना, इसका मतलब एकदम से क्लियर हो जाएगा। और फिर मैं आपको ग्राफिकली भी इसको समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक, ये इतना काम हुआ हमारी इस डेफिनेशन को समझने का, क्योंकि अगर ये डेफिनेशन एक बार क्लियर होगी तो हमारी थ्योरम्स ऑटोमेटिकली हो जाएंगी। फिर उसके बाद हम कुछ एग्जांपल्स करेंगे cauchy sequence की, कि कैसे हम किसी भी sequence को cauchy sequence वगैरह प्रूफ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी सबसे पहले इसकी डेफिनेशन से कि इसकी डेफिनेशन का मतलब क्या है। तो बच्चों सबसे पहले आपको काम क्या करना है, इसकी डेफिनेशन जो ये लैंग्वेज लिखी हुई है इसको बिल्कुल भी आपने पढ़ना नहीं है। सबसे पहले मतलब समझेंगे cauchy sequence का मतलब होता क्या है, उसके बाद अगर आप इसको समझोगे तो ये आपको बिल्कुल ही हलवा लगने वाला है, बिल्कुल ही आसान लगेगा। तो देखिए मैं आपको समझाता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले देखिए हम क्या करते हैं, एक sequence ले लेते हैं। तो मैंने एक sequence ली x one, x two, x three, x four, x five and so on. ऐसे ही ये हमारी एक sequence है, वो चलती रहेगी। ठीक, अब होगा क्या, आपने करना क्या है, सबसे पहले कोई भी एक एप्सिलॉन नंबर ले लेना है ग्रेटर देन ज़ीरो, कोई भी आर्बिट्रेरी एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो ले लेना है। तो मैं अपनी sequence को cauchy sequence कब बोलूँगा कि अगर इस एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो, इस पॉजिटिव नंबर जो है ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए मेरे पास एक natural number N naught exist करेगा, मतलब एक ऐसी पोजीशन एग्जिस्ट करेगी, उसके बाद काम शुरू करते हैं। अब एक एन नॉट कोई ना कोई पोजीशन आएगी उस sequence की। अब इसके साथ में मैंने ये एप्सिलॉन को लिखा हुआ है क्योंकि ये जब मैं अपना एप्सिलॉन, देखो फॉर ऑल एप्सिलॉन की बात होगी यहाँ पे, that is for every epsilon. जब मैं अपने इस एप्सिलॉन को चेंज करूँगा तो जो sequence की पोजीशन आएगी वो भी आपकी चेंज हो जाएगी। तो हमने सबसे पहले एक एप्सिलॉन लिया, ठीक है, तो मान लेते हैं कि वो sequence में कहीं ना कहीं आया होगा, तो ये आ गया हमारे पास वो पोजीशन एक्स नोट वाली। अब उसके बाद काम शुरू होता है हमारा। अब उसके बाद वाली जितनी भी टर्म्स हैं उसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, N naught plus one, N naught plus two, N naught plus three and so on. तो ये मैंने अपनी टर्म्स लिख ली। तो अब किसी भी sequence को cauchy sequence बनने के लिए क्या कंडीशन चाहिए, एक एप्सिलॉन लिया, उस एप्सिलॉन के लिए मैंने अपनी एक स्टेज फाइंड कर ली, दैट इज़ एन नॉट। अब वो क्या बोलता है, इस एन नॉट के बाद इस sequence के बाद आने वाली कोई मर्जी दो टर्म्स ले लीजिए रैंडमली। इस पोजीशन के बाद sequence में आने वाली कोई भी दो टर्म्स ले लिए रैंडमली, उन दोनों टर्म्स का जो डिफरेंस होगा उसका अगर हम मोड लेंगे तो वो जो आपने स्टार्टिंग में ये एप्सिलॉन लिया था वो उससे कम होगा। अब ये एक्स नोट मेरे पास आ गया, ये पोजीशन आ गई एन नॉट। अब मैं आपको इसकी डेफिनेशन लिख के दिखाता हूँ। For every epsilon greater than zero there exist एक नेचुरल नंबर, एक पोजीशन एग्जिस्ट करेगी। इसके बाद कोई भी दो नंबर ले लीजिए sequence के, तो उसके लिए मेरे को उसकी पोजीशन लेनी पड़ेगी। तो मैंने क्या किया, एक एम लिया और एक एन लिया, जो क्या होगा आपका ग्रेटर देन इक्वल टू भी लिख सकते हो और इक्वालिटी को विदाउट भी लिख सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो दो नंबर लिए मैंने। इसके बाद अब उसके बाद वाली टर्म्स, मतलब कि आप ऐसे भी बोल सकते हो ये एन नोट पड़ा है मेरे पास, अब इसके बाद वाली कोई भी दो टर्म्स ले ली मैंने, कोई भी ऐसे रैंडमली एक टर्म ले ली इसके बाद एक्स एन और एक टर्म रैंडमली ले ली मैंने एम। अब क्या कहता है कि इन दोनों का जो ये डिफरेंस आएगा वो आपका चूजन एप्सिलॉन से कम आएगा। ठीक, एक बारी मैं दोबारा से रिपीट करता हूँ कि फॉर एवरी एप्सिलॉन, एक एप्सिलॉन लीजिए, उस एप्सिलॉन के लिए हमारे पास एक ऐसी स्टेज एग्जिस्ट करनी चाहिए जिस उस स्टेज के बाद मैं अपनी sequence में कोई भी दो टर्म्स ले लूँ उनका डिफरेंस इस एप्सिलॉन से कम होना चाहिए। तो मीन्स अगर मैं अपने एप्सिलॉन को बहुत छोटा रख दूँ, that is point zero zero one रख दूँ, तो क्या कह रहा है कि एक स्टेज ऐसी आएगी जिसके बाद sequence की रैंडमली आप कोई भी ले सकते हो आगे पीछे, बट वो उसके बाद होनी चाहिए, उनका टर्म्स का डिफरेंस इस एप्सिलॉन से कम हो जाएगा। मतलब कि इस स्टेज के बाद जो भी ये sequence हैं, जितने भी ये मेंबर्स हैं, उनका आपस में डिफरेंस बहुत ही कम है, वो न-, एक दूसरे के टर्म्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा नज़दीक होती जा रही हैं। एक स्टेज आई, उस स्टेज के बाद जितनी भी टर्म्स हैं वो आपस में बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हैं। तो that means ऐसे जब भी कुछ ऐसा होगा तो हम बोलते हैं कि वो sequence क्या है, हमारे पास एक कन्वर्जेंट sequence है। क्लियर? तो यही उसकी डेफिनेशन लिखी हुई है, देखिए ध्यान से। A sequence of real numbers is said to be a Cauchy sequence if for every epsilon greater than zero there exists a natural number n naught epsilon. इस एप्सिलॉन के लिए एक नेचुरल नंबर आएगा सच डैट, अब इस नेचुरल नंबर से ध्यान से देखिए, ये नेचुरल नंबर आया, पोजीशन आई, अब उसके बाद वाली मैंने पोजीशन ली और ये उसकी टर्म आ गई x n minus x m, मतलब इसके बाद वाली आप कोई भी दो टर्म्स लोगे तो उसका डिफरेंस क्या होगा, लेस देन एप्सिलॉन होगा। तो ये आपकी है definition that is Cauchy sequence की। अब मैं आपको इसका भी बता देता हूँ, इसको बस ये एक ही चीज़ है बट लिखने का वे अलग है। अब वो अलग कैसे है देखिए ध्यान से। अब मैंने एक्स नॉट फिर से एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो, तो उसके लिए एक स्टेज आएगी हमारे पास, ठीक है। अब इस स्टेज के बाद आपको कोई भी दो रैंडमली टर्म चूज़ करनी है। अब इसके बाद आपको कोई भी दो रैंडमली टर्म चूज़ करनी है। तो मैंने क्या किया, यहाँ से सबसे पहले एक अपनी रैंडमली टर्म चूज़ कर ली, दैट इज़ एक्स एन, ठीक है। पक्का एन क्या होगा, एन नोट से इक्वल या उससे बड़ा। देखिए एक टर्म चूज़ कर ली हमने ये। अब एक टर्म ये फिक्स कर ली हमने, वो बोलता है इसके बाद वाली आप कोई भी टर्म ले सकते हो। ये रैंडमली टर्म चूज़ की, अब इससे आप कोई भी टर्म दूसरी ले सकते हो, दैट इज़ अब ये एन प्लस टू ले सकते हो, आप एन प्लस थ्री ले सकते हो, आप एन प्लस सेवन, बल्कि उससे आगे वाली कोई भी टर्म ले सकते हो। तो उन दोनों का भी डिफरेंस क्या होगा, लेस देन एप्सिलॉन होगा। एक ही बात है, कोई भी दो रैंडमली टर्म ली, बस वो रैंडमली टर्म हमने कैसे सिलेक्शन की है बस वो लिखने का वही है। ये डायरेक्ट हमने रैंडमली ले ली और यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर नंबर एन है उससे लेते हैं और ये एन प्लस पी उससे आगे वाली टर्म होंगी। तो कोई भी दो रैंडमली टर्म आप है चूज़ कर सकते हो। बस होता क्या है कि कभी-कभी हम ये डेफिनेशन को यूज़ करते हैं, कभी-कभी इसको यूज़ करते हैं, तो ईजी होता है थ्योरम्स को प्रूफ करना या कॉन्ट्राडिक्टरी प्रूफ करना। तो उसके अलावा कोई और मतलब नहीं है। मतलब यही है कि आप, आप एक एप्सिलॉन लीजिए, उसके लिए एक ऐसी स्टेज ढूंढिए जिसके बाद sequence की जितनी भी टर्म्स आएंगी रैंडमली कोई भी दो टर्म्स उसमें से उठाइए और उनका जो डिफरेंस है वो आपका जो आपने एप्सिलॉन चूज़ किया था उससे कम आना चाहिए, ठीक है। और ये हर एप्सिलॉन के लिए होना चाहिए। अगर मैं एप्सिलॉन 0.1 लेता हूँ तो उसके लिए भी एक ऐसा नेचुरल नंबर मिलना चाहिए। अगर मैं एप्सिलॉन अपना 0.001 लेता हूँ तो उसके लिए भी मेरे को एक ऐसा नेचुरल नंबर मिलना चाहिए जिसके बाद कोई भी दो रैंडमली टर्म उठाइए और उनका डिफरेंस आपके चूजन एप्सिलॉन से क्या आएगा, कम। अगर ऐसी चीज़ हो रही है तो मीन sequence हमारी क्या होगी, cauchy sequence होगी। तो मतलब क्या होता है इसका कि एक स्टेज के बाद cauchy sequence का मतलब बेसिकली होता है क्या है कि कुछ एक ऐसी पोजीशन, उस पोजीशन के बाद आपको जितना भी उनकी डिफ-, sequence का डिफरेंस आपस में कम चाहिए आप उतना पता कर सकते हो, उतनी टर्म्स को निकाल सकते हो कि वो मतलब कि टर्म्स काफ़ी क्लोज होने लग जाती हैं cauchy sequence में, ठीक।
अब बच्चों जैसे मैंने आपको बताया था कि पहले मैं आपको उसकी डेफिनेशन को अच्छे से समझाऊंगा, फिर आपको एक एग्जांपल के थ्रू भी न्यूमेरिकल डाटा की हेल्प से उसको समझाऊंगा। अब देखिए ध्यान से, मेरे पास एक sequence पड़ी है x n is equal to one by n. अब मैं, अ, अपनी cauchy sequence की डेफिनेशन आपको इसके अकॉर्डिंग समझाने वाला हूँ। अब देखिए ध्यान से, सबसे पहले आपका काम क्या होता है, एक एप्सिलॉन चूज़ करना। वो एप्सिलॉन मैंने चूज़ कर लिया, दैट इज़ एप्सिलॉन आया 0.1 आया। अब इस एप्सिलॉन के लिए मेरे को एक ऐसी पोजीशन चाहिए होती है एन नॉट, तो वो इस केस में आपकी पोजीशन आएगी 20। अब आप बोलोगे कि सर आपको कैसे पता चला कि 20 कैसे आया ना, वो बेटा जब मैं इसका प्रूफ करवाऊंगा आपको cauchy sequence का, तब आपको पता चलेगा कि 20 मैंने यहाँ पे कैसे लिया। एप्सिलॉन 1 लिया, एन नॉट 20 आ गया, तो मतलब क्या है इसका कि 20 टर्म आ गई। अब ट्वेंटी टर्म के बाद आप कोई मर्जी sequence की टर्म ले लीजिए, इस sequence में 20 के बाद कोई भी टर्म ले लीजिए, दो टर्म्स, उन दोनों का डिफरेंस आपको हमेशा 0.1 से कम मिलेगा। देखिए 20 आया। अब मैं आप एग्जांपल के लिए थर्टी टर्म ले लेता हूँ, तो वो आ जाएगी मेरे पास वन बाई थर्टी। फिर मैं अपनी टर्म ले लेता हूँ उसके बाद फोर्टियथ टर्म, तो वो फोर्टियथ टर्म आ जाएगी मेरे पास यहाँ पे वन बाई फोर्टी। अब मैं इसका मोड निकालता हूँ, one by thirty minus one by forty, इसका डिफरेंस देखते हैं कितना आएगा। तो वो आया हमारे पास one by thirty minus one by forty, तो ये आ जाएगा आपके पास टेन बाई ट्वेल्व हंड्रेड, और ये आ जाएगा आपके पास वन अपॉन वन ट्वेंटी। देखिए अब एप्सिलॉन कितना मेरे पास वन बाई टेन, और ये आपका लेस आ रहा है ज़ीरो पॉइंट वन से। अब देखिए वही काम है ये एन नोट। अब यहाँ पे एन नोट का कौन काम किया, 20, कोई भी दो पोजीशन लेनी है एन नोट के बाद वाली, तो हमने एक थर्टीएथ ली और एक फोर्टी, तो यहाँ पे एम एन का काम कौन कर रहा है, thirty and forty, X N minus X M मतलब X thirty minus X forty. इसके बाद कोई भी दो टर्म्स, उनका डिफरेंस किससे कम आएगा, एप्सिलॉन से। ठीक, आप कुछ भी ले सकते हो। ठीक है, अब जैसे ये लिया मैंने, अब इसी एप्सिलॉन के लिए आप कहोगे कि सर कोई और लेके दिखाइए, तो उसके लिए भी बिल्कुल वैलिड होगा। तो अब की बार हम अपना कोई दो पोजीशन ले लेते हैं, एक तो फिफ्टियथ टर्म ले लें तो वो आ जाएगी हमारे पास वन बाई फिफ्टी, और एक इससे बहुत दूर ले लेते हैं ना, तो वो हम ले लेते हैं कुछ hundred term, two hundred term ले लेते हैं। तो टू हंड्रेड टर्म ली तो वो आ गई वन बाई टू हंड्रेड। अब इसका डिफरेंस निकालते हैं हम, that is X fifty minus two hundred. इसका डिफरेंस देखिए क्या आएगा आपके पास, तो ये बनेगा mod of one by fifty minus one by mod of two hundred. तो यहाँ से मेरे पास इसका एलसीएम चाहिए मेरे को, तो वो 200 आ जाएगा, तो ये मेरे पास आ जाएगा 40 minus one which is equal to thirty nine by two hundred. तो अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो इसको अप्रॉक्सीमेट अगर मैं 40 के अराउंड मान के चलता हूँ तो देखिए यहाँ पे 4 आना था, तो ये four minus one by two hundred, three by two hundred आ गया। तो ये आपका बन जाएगा one point five divided by hundred और ये आपका बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन फाइव। देखिए आपने एप्सिलॉन क्या चूज़ किया था 0.1, और इन दोनों का डिफरेंस क्या आया है, इस एप्सिलॉन से कम ही आया है। ठीक, तो ये हो गया आपका ये वाला। अब वो बात समझाता हूँ कि देखिए जैसे आपने एप्सिलॉन चेंज किया वैसे ही आपका जो ये पोजीशन होती है वो चेंज हो जाती है। अब की बार मैंने जो एप्सिलॉन लिया वो लिया 0.05, तो उसके लिए जो ये एन नोट आया अब की बार वो 40 आया, अब की बार वो 40 आएगा आपका। अब इस पे अप्लाई करके देखते हैं। अब मेरे को जो दो टर्म चूज़ करनी है वो इसे 40 के बाद चूज़ करनी है और उनका डिफरेंस अब की बार इससे कम आएगा। ठीक है, अब जैसे हम चूज़ कर लेते हैं, हमने फिर से यहाँ पे फिफ्टियथ टर्म चूज़ कर ली, ठीक है, और इसके लिए फिर से हम वही टर्म चूज़ कर लेते हैं, that is two hundred term choose कर लेते हैं। तो हमने इसका डिफरेंस निकाला था दैट इज़, और वो आपके पास आया था one by fifty minus one by two hundred, और वो आ गया था आपके पास four minus one that is three by two hundred, और ये बन गया था आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन फाइव। ठीक है, फिर से देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव पड़ा है यहाँ पे और ये इससे कम आ रहा है। ठीक, सेम एग्जांपल हमारी काम कर गई। आप कोई दूसरी भी ले सकते हो तब भी काम करेगा। अब देखिए फिर से मैं अपना एप्सिलॉन को चेंज करूँगा और ये जो नंबर आएगा वो भी आपका चेंज होगा। अब की बार ये आया 200, तो मीन्स अब की बार जो दो टर्म्स लेनी है वो मेरे को 200 के बाद लेनी है, उससे पहले नहीं ले सकते। तो हम अपनी टर्म ले लेते हैं, एक टर्म ले लेते हैं एक्स थ्री हंड्रेड ले लें, तो वो आ जाएगी वन बाई थ्री हंड्रेड, और एक हम टर्म ले लेते हैं हमारी कुछ 900, तो वो आ जाएगी वन बाई नाइन हंड्रेड। अब हम कोई भी दो टर्म्स यूज़ कर सकते हो। अब उसका डिफरेंस निकालते हैं तो वो आएगा mod of one by three hundred minus one by mod of आपका 900 आ जाएगा। तो यहाँ से बच्चों 900 मेरे पास एलसीएम आएगा और यहाँ पे आ जाएगा three minus one that is two divided by nine hundred.
तो आगे आ गया टू बाई नाइन हंड्रेड। तो टू बाई नाइन को अगर मैं डिवाइड करूँगा तो मेरे को मिलेगा पॉइंट टू टू और नीचे आ जाएगा आपका हंड्रेड और ये बन जाएगा ज़ीरो ज़ीरो टू टू पॉइंट। ठीक है, तो epsilon zero point zero one choose किया था और ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से आपका कम आ रहा है। तो होप सो बच्चों आपको अच्छे से इसकी डेफिनेशन क्लियर हुई होगी और मैंने आपको न्यूमेरिकल से भी इसको समझा दिया कि कैसे यहाँ पे एप्सिलॉन क्यों लिखते हैं। एप्सिलॉन आपको लेना होता है, उसके लिए नेचुरल नंबर आपको अलग-अलग आते हैं। और एक बात और कि अगर मेरे को कोई ऐसा एप्सिलॉन मिल जाए, एक ऐसा एप्सिलॉन मिल जाए, एक एप्सिलॉन भी ऐसा मिल जाए और उस एप्सिलॉन के लिए ऐसी कोई भी स्टेज नहीं आ रही कि उनकी टर्म्स का डिफरेंस जो है वो उस एप्सिलॉन से कम आ जाए, तो हम बोल देंगे कि sequence हमारी cauchy sequence नहीं होगी। अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इस एप्सिलॉन के लिए सर आपने ये एन नोट एन नोट जो ये बात कर रहे हैं ये कहाँ से चूज़ किया, आपको कैसे पता चला कि यही आएगा। ठीक है, अब मैं आपको इसका प्रूफ करवाने वाला हूँ कि कैसे आप वो एन नोट जो नंबर होता है किसी एप्सिलॉन के लिए वो ढूंढ सकते हो। अब देखिए बच्चों, आ, हम मैं आपको बताता हूँ शो that कि sequence आपको ये cauchy sequence प्रूफ करनी है। ठीक है, तो बाय डेफिनेशन इसको cauchy sequence देखिए कैसे प्रूफ करोगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे epsilon greater than zero be any real number. तो हमने अपने एप्सिलॉन को मान लिया। अब इस एप्सिलॉन के लिए हमारे को कोई ना कोई पोजीशन चाहिए होती है एन नोट, तो वो हम ले लेते हैं। अब इस केस में ना आपको थोड़ा सा पहले की फॉर्म में आपको याद रखना पड़ेगा कि जो ये N naught of epsilon number आपने चूज़ करना होता है वो आप ले लो, या आप इसको सिंपल एन नोट ही ले लो। वो आपने चूज़ करना है टू बाई एप्सिलॉन, कि अगर एप्सिलॉन ये लोगे तो वो स्टेज आपको क्या चूज़ करनी है, टू बाई एप्सिलॉन चूज़ करनी है। ठीक है, तो ये स्टेज मैंने चूज़ कर ली। अब इसके बाद मेरे को शो करना है कि इसके बाद, इस पोजीशन के बाद आने वाली जितनी भी टर्म्स होंगी उनका डिफरेंस इस एप्सिलॉन से कम होगा। तो उसके लिए सबसे पहले मैं मान लेता हूँ एक एन और एक एम, मैंने दो पोजीशन ली, आप ऐसे कीजिए, हाँ ठीक है, दो पोजीशन ली जो क्या है मेरी इस टू बाई एप्सिलॉन से बड़ी हैं, मीन्स एन नोट से बड़ी हैं, तो मीन्स एन और एम दो ऐसी पोजीशन ली जो आपकी बड़ी हो जाएंगी इस टू बाई एप्सिलॉन से। और मेरे को शो क्या करना है कि उनकी वही इन दो टर्म्स का डिफरेंस, उस पोजीशन के बाद वाली कोई भी दो रैंडमली टर्म्स का मोड का डिफरेंस, तो वो आ जाएगा one by N minus one by M. ये आ गया आपके पास, और ये आपको प्लस में चेंज कर देते हैं इसको।
ठीक है। और ये नेचुरल नंबर रहेंगे तो मोड हम गायब कर दें यहाँ से, तो ये आ जाएगा। अब देखिए ध्यान से, एन की वैल्यू बड़ी है आपकी टू बाई एप्सिलॉन से, तो वन बाई एन की वैल्यू स्मॉलर हो जाएगी एप्सिलॉन बाई टू से। उसी तरह से एम की वैल्यू बड़ी है टू बाई एप्सिलॉन से और वन बाई एम की वैल्यू स्मॉलर हो जाएगी एप्सिलॉन बाई टू से। वन बाई एन की वैल्यू स्मॉलर होगी एप्सिलॉन बाई टू से और यहाँ से वन बाई एम की वैल्यू भी छोटी होगी एप्सिलॉन बाई टू से, और दोनों को मिलकर आपके पास बन गया यहाँ से एप्सिलॉन। तो यहाँ से हमने ये शो कर दिया X N minus X M, उसका मोड आपका ये पूरा लेस आ गया एप्सिलॉन से। तो मीन्स इस केस में आपके पास जो नेचुरल नंबर रहेगा वो ये। अब आपको ध्यान में आया होगा कि यहाँ पे हमने ये टू बाई एप्सिलॉन ही क्यों लिया है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम अकेला वन बाई एप्सिलॉन लेते ना तो यहाँ पे हमारे पास टू एप्सिलॉन बन जाता, बट डिफरेंस तो हमें एप्सिलॉन से शो करना है ना, तो इसलिए हमने यहाँ पे टू बाई एप्सिलॉन लिया है ताकि यहाँ पे epsilon by two plus epsilon by two बन जाए और इनको ऐड करके एप्सिलॉन आ जाए। तो होप सो बच्चों आपको ये अच्छे से क्लियर हुआ होगा cauchy sequence की डेफिनेशन। और अगर आपको ऐसे ही अगले पूरी real analysis के ऐसे ही आपको आ, अपने डाउट्स हैं उसको क्लियर करना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़रूर करें।